आपको जो यहाँ पर सेमल का पेड़ दिखाई दे रहा है, इसके फूल तो काफ़ी अधिक लगे हुए हैं। सेमल के पेड़ को एक साइलेंट डॉक्टर कहा जाता है और ये फूलों में काफ़ी अधिक औषधिक गुण पाए जाते हैं। इसके फूल हो गए या फल और छाल आदि सभी बीमारियों में निजात दिलाने में कारगर होते हैं। सेमल जो होता है महिलाओं के लिए तो एक वरदान से कम नहीं होता। इसके पत्ते रक्त शोधन का बेहतर जरिया होते हैं, जबकि जड़ का जो है ल्यूकोरिया की बेहतर औषधि बनाया जाता है। इस औषधीय युक्त पेड़ का अलग अलग स्वरूप में उपयोग किया जाता है, जैसे कि पेचिश हो गया या गिल्टी या ट्यूमर के लिए, कब्ज, कमर दर्द, दूध बढ़ाने के लिए, खांसी आदि के निवारण में काफ़ी अधिक अच्छा होता है। और क्योंकि हम देखें कि सेमल के जो वृक्ष की जो छाल को पीसकर लेप लगाने से शरीर पर जो बने हुए गहरे जख्म होते हैं वो जल्दी भर जाते हैं। और सेमल की जो पत्तियां हैं उनकी डंठल का जो काढ़ा बनाकर दो चम्मच पीने से अतिसार दस्त में आराम मिलता है। आपको यहाँ पर जो फूल दिखाई दे रहे हैं, फूल को अगर हम चूर्ण बना के सेवन करें प्रतिदिन तो ब्लड की जो कमी है दूर हो जाती है। आपको यहाँ पर जो फूल दिखाई दे रहा है सेमल का, उसके टॉप में एक छिलका होता है फूल में जो लगा हुआ है, उसको रात को भिगो कर मिश्री के साथ पीने से दस्त हो गया या पेचिश ठीक हो जाता है और इससे काफ़ी अधिक राहत भी मिलता है। और हम आपको आगे बताएंगे कि सेमल के जो ताज़े फल हैं उसकी सब्जियां भी काफ़ी अधिक टेस्टी होती है और उसका उपयोग भी दस्त से निजात दिलाने में किया जाता है। और सेमल के जो फल होते हैं उसमें विशेष प्रकार का पोटेशियम पाया जाता है। इसके अलावा देखा गया है कि जो सेमल के जो फल हैं वह देसी घी या सेंधा नमक के साथ सब्जी बनाकर महिला अगर खाती हैं तो ल्यूकोरिया बीमारी दूर हो जाती है। और आपको यहाँ पर जो सेमल के फल दिखाई दे रहे हैं, मगर सेमल का जो फल है वह पूरी तरह से परिपक्व ना हुआ रहे, मगर स्टार्टिंग के जो समय होता है उसमें अगर इसको आप सेवन करते हैं तो ये केले के समान लगता है और यह सूजन को और गांठ को कम करता है। इसके अलावा देखा गया है कि यह रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाता है सेमल की जो फल है, और काफ़ी अधिक पौष्टिक भी होता है ये। तो यहाँ पर आपको सेमल के जो फल हैं वह दिखाई दे रहे हैं। यह काफ़ी अधिक फाइबर युक्त होता है। ऊपर के छिलके निकालने के बाद यह केले के समान प्रतीत होता है और उसको सब्जी बना सकते हैं आप। जैसा कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये इसके छिलके निकालने के बाद इसके अंदर का जो भाग है पूरी तरह से परिपक्व नहीं है, जिसमें जो रेशे बनने अभी तैयार नहीं हुए हैं, उसके पहले इसका सब्जी बनाना बेहतर होता है।